Hello friends, TECHY SIRJI YouTube channel फिर से लाया है आपके लिए कुछ नई खास खबरें ड्राइंग टीचर्स के लिए, यानी कि ART AND CRAFT TEACHERS के लिए। तो रोज़ाना इस भर्ती के लिए कुछ नए नए राज खुलते जा रहे हैं और नई नई बातें सामने आती जा रही हैं। तो कल एक नए कैंडिडेट का जो रोल नंबर था वो इशू किया गया था इंटरव्यू के लिए, और आज ये बहुत सारे बच्चे और ऐड कर लिए गए हैं। तो पूरी की पूरी जानकारी के लिए ये पूरी वीडियो देखें, किन कारणों से इनको किया गया, ये सारी बातें यहाँ पर मैं डिस्कस करूँगा। तो पूरी की पूरी वीडियो देखें, अंत तक देखें, अपने कमेंट ज़रूर करें, लाइक करें और शेयर करें जितने भी आपके ग्रुप्स हैं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन लगातार कोशिश में है कि ये वैकेंसी जल्द से जल्द पूरी की जाए, क्योंकि चेयरमैन साहब का कार्यकाल भी जल्द ही ख़त्म होने वाला है। तो उनकी कोशिश है कि सुप-, जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के आदेश के अनुसार जल्द से जल्द इसको ख़त्म किया जाए। लेकिन रोज़ाना कुछ न कुछ ऐसा होता जा रहा है कि ये भर्ती और डिले होती जा रही है। तो देखते हैं कि आज ये क्यों डाला गया और कितने बच्चे यहाँ पर आए हैं। तो ये जो भी RESULT दिया गया है ये कंटिन्यूएशन है हमारे 10 तारीख के, यानी कि 10 मार्च के RESULT का। तो यहाँ पर जनरल की 387 जो कि सभी बच्चों को याद हो गई हैं, उन पोस्ट के लिए यहाँ पर देखिए कट ऑफ जो थी पिछली 102 थी वो यहाँ पर डाउन करके 100 कर दी है। तो इसमें केवल वो बच्चे शामिल नहीं हैं जो कि 100 से लेके 102 तक के बच्चे थे, उनके अलावा भी जो हायर रैंकर थे बच्चे, जिनमें स्क्रैच की दिक्कत थी या जिनके, अ, कोई मार्क्स में प्रॉब्लम थी या किसी भी तरीके से HSSC ने उनका RESULT डिक्लेयर नहीं किया था, तो वे सारे बच्चे इसमें शामिल हैं और ये टोटल 95 हैं। तो अगर 100 और 102 वाले बच्चे इसमें शामिल होते तो उनसे तो किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि बच्चे बढ़ गए तो उससे कोई बात नहीं है, वो मैक्सिमम मार्क्स भी लेके जाएँगे यहाँ से तो भी काफ़ी बच्चों के मार्क्स उससे ज़्यादा रहेंगे। यानी कि 100 मार्क्स अगर वो लेते हैं यहाँ पे और पूरे के पूरे इंटरव्यू में भी लेते हैं तो 25 मार्क्स तो सवा सौ मार्क्स से ज़्यादा तो जनरल के काफ़ी बच्चों के मार्क्स हैं, और जिसमें कि B C A, B C B के भी बच्चे आएँगे, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम उनको नहीं रहेगी। लेकिन जिन बच्चों के रह गए थे और जो दूसरे बच्चे ये सोच रहे थे कि अभी लगभग 700-800 और बच्चे निकल जाएँगे, हमारे दो गुना बच्चे रह जाएँगे, उनके लिए ये परेशानी हो सकती है। लेकिन फिर भी जिन बच्चों के ये आए हैं, जिन CANDIDATES के, उनके लिए बधाई हो।
और अब बीसीए में भी यहाँ पर भी दो नंबरों की कटौती की गई है। तो पहले 96 उनकी थी, अब ये 94 की कट ऑफ यहाँ पर आ गई है और ये 29 बीसीए में काफ़ी टफ कंपटीशन है। इसमें जो भी हमारा सर्वे था उसके भी रिजल्ट मैं जारी करूँगा, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि कितनी मेरिट्स यहाँ पे जा सकती हैं। तो बीसीए में 131 है और उनतीस बच्चे और आ गए हैं, तो वैसे ही यहाँ पे थ्री टाइम्स से ज़्यादा बच्चे अब हो गए हैं। बीसीबी में भी देखिए यहाँ पे 88 पोस्ट के अगेंस्ट यहाँ पे 98 को यहाँ पे बुलाया गया है, जो कि 98 MARKS वाले बच्चों को भी यहाँ पे भी दो MARKS का यानी कि एक क्वेश्चन का यहाँ पे डिफरेंस आ गया है। तो ये भी 30 हैं, तो लगभग लगभग ये हमारे एक सौ चौवन पचपन के करीब ये बच्चे बनते हैं, यानी कि डेढ़ सौ। तो इसका मेरिट पे क्या असर होगा, क्या इससे और इंक्रीज हो जाएगी, ये आप कमेंट बॉक्स में करें। अब हम देख लेते हैं कि क्या कारण थे कि ये बच्चे बुलाए गए। अब सबसे पहले तो इनकी डेट है बीस तीन दो हज़ार इक्कीस। सभी बच्चों के पास ये मैसेज ज़रूर चला जाना चाहिए। वीडियो अगर आप शेयर करते हैं तो उसमें कैप्शन जो है लिख के ज़रूर भेजें ताकि सभी इसको देखें। अब जो कमीशन है ये आपको जाना है, ये प्रोविजनल एलिजिबल बच्चों को यहाँ पे बुलाया गया है और उनको रिमूव करना पड़ेगा जो कि ऑब्जेक्शन था। उनको किसी विशेष शर्तों पे ये जारी किया जाता है कि अगर ये शर्तें पूरी कर देंगे तो इनका प्रोविजनली जो नाम है वो हटा दिया जाएगा। तो इसमें बहुत सारे बच्चे आई I T I के बच्चे या फिर हमारे जो के यू के जो प्रोविजनल जिनका की जो कट ऑफ डेट थी उसके बाद में RESULT आया था, उनमें से ये बच्चे कम हैं। हालांकि बहुत सारे बच्चे जो हैं MARKS ये सोचते हैं कि मेरे ज़्यादा थे, लेकिन हमारे साथियों ने बताया कि उनके दोस्तों ने भी ऐसे जज किया कि बहुत ज़्यादा नंबर हैं, लेकिन बाद में जब बोर्ड में जाके उन्होंने बात की तो वहाँ पे उनके नंबर काफ़ी कम मिले, तो वे एलिजिबल ही नहीं बने। तो काफ़ी कोर्ट केसेस के द्वारा ये बच्चे आ रहे हैं यहाँ पर। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं कि जिन्होंने कि एडमिट कार्ड जो है उनका एडमिट कार्ड उनकी category के अलावा था, यानी कि हम बच्चे कुछ कह रहे थे कि यो जो हमारे यादव जैसे हैं बी सी बी के हैं, लेकिन वो बी सी ए में भी बच्चे थे और एस सी category में भी कुछ बच्चे थे। मतलब उनकी जो category थी वो उनके जो category में ना हो करके वो दूसरी category में शिफ्ट कर दी गई थी। तो ऐसे बच्चे अपना जो सपोर्टिंग सर्टिफिकेट है वो ज़रूर लेके जाएं।
इसके अलावा ऐसे भी बच्चे इसमें थे कि जिनकी मार्कशीट बाद की थी, कट ऑफ डेट की बाद की थी, तो उनमें भी कुछ इश्यूज़ थे, तो उनको भी यहाँ पे शामिल किया गया है। अब उनके सर्टिफिकेट लेके आने ही पड़ेंगे उनको। तो यहाँ पर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लेके आए, कट ऑफ डेट जो भी दी गई थी इक्कीस अगस्त 2000 जो हमारा 2006, उसके बाद का कोई भी नहीं चलेगा। अगर उनकी डेट है, यानी कि उन्होंने दोबारा से डुप्लीकेट निकलवाई है या कोई करेक्शन है नाम वगैरह की, तो वो यहाँ पे अपना जस्टिफिकेशन लेके आए, सर्टिफिकेट लेके आए इशूइंग अथॉरिटी से, उसी के आधार पर माना जाएगा। इसके अलावा जो है ये बताया गया कि कोई दूसरा चांस यहाँ पे अब नहीं दिया जाएगा। हालांकि HSSC ज़्यादा से ज़्यादा चांस देने में विश्वास रख रही है। तो यहाँ पर जो एक और ओपन और बात दे दी कि ये जो डेढ़ सौ बच्चे हैं इनके अलावा भी और भी आ सकते हैं। आपको मैंने बताया था कि बीच-बीच में हमारे सामने ही काफ़ी स्टूडेंट, काफ़ी कैंडिडेट्स हाई कोर्ट के ऑर्डर लेके इंटरव्यू दे रहे हैं। तो इन्होंने ओपन कर दिया कि अगर किसी के पास भी है पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट का कोई भी ऑर्डर है जिसके द्वारा उनको इंटरव्यू में जाने के लिए ऑर्डर दिए गए हैं, तो वो सारे के सारे 20 तारीख को आ जाए। इसके बाद कोई भी चांस यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। और जाहिर सी बात है कि ये जो RESULT है वो 21 या 22 तारीख को डेफिनेटली आ जाएगा। तो ये चीज़ें हैं, ऐड होती जा रही हैं। तो बच्चों के अंदर जो भी जानकारी है कि जो सर्वे किया था उसमें क्या मेरिट बनेगी, तो उसके ऊपर वीडियो जल्दी बन जाएगी आज या कल, तो उसको आप ज़रूर देखें। आपने बहुत सारे बच्चों ने अपने MARKS वहाँ पे दिए, तो उनके आधार पर ही ये सारा RESULT निकाला जाएगा। और यहाँ पर भी जो CANDIDATES हैं उनके MARKS मैं बता दूं कि केवल ये इतने मिनिमम नहीं है, उनके ज़्यादा भी हो सकते हैं और मिनिमम के पास भी हो सकते हैं। तो ये वैकेंसीज कैसे निकलेगी ये ही आने वाला समय ही बताएगा। आपकी राय क्या है आप अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कोई क्वेश्चन है तो वो भी कमेंट में ज़रूर बताएं। और जो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट न्यूज़ मिल सके, वो भी पूरी खोज खबर के साथ, मतलब जल्दबाजी में नहीं, उसको अच्छी तरह से ANALYSIS करने के बाद ही वीडियो बनाई जाती है ताकि शांति से उसमें आंसर सही दिए जा सकें। तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको ग्रुप के लिंक्स हैं, सर्वे लिंक्स हैं, आप उनको ज़रूर JOIN करें। और कोई क्वेश्चन है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you.